CDS विपिन रावत की निधन पर संसद में चल रहा अपना धर्ना वापस ले लिया है लेकिन सरकार ने अपनी हट धर्मिता दिखाते हुए सदन में विपक्ष को शोक पकड़ करने का मौका भी ने दिया Prime News में बात करते हुए सएद नासर हुसेन ने क्या कुछ का है वो सुनिये हमासे कॉंग्रेस से रासेबा सांसर सएद नासर हुसेन साहब नासर हुसेन साहब जिस तरस CDS विपिन रावत की निधन के बाद सदन में विपक्ष को बोलने का मौका नहीं दियागा क्या कहना चाहेंगे अज ऐसी दुकत गटना कल भी और दुकत दिन है आज सारे लोग अपनी श्रदान जली अर्पित करना चाह रहे थे खासकर आप पोजिशन पार्टी इसके लीडर सार सिवे में मिलके हम बारा संसतों को बले कि भी आज प्रोटेस्ट ना करें तो हम लोगों नुवे आप नर्कनर आज हमारा प्रोटेस्ट सस्पिंड करके कल रेजूम करेंगे तो सारे लीडर सोँंपे क्युंके पहले भी ऐसा होताथ कि हला कांटरी के कुछ लीडर का निदन हो जाता ने हमारे देश के अंदर किसी लीडर्स का निदन हो जाता तो स्रदादली अर्पित करने का दो बात उनके बारे में बोलनेंगा मुखा दिया जाता था पहली बार ऐसा हुआ कि हमारे सरकार जो है आपोजिशन पार्टी किसी बोलने ने ये ये भी बड़े कि खिलाब सदन में धर्णा दिया ता फिर भी आप लोग ने उसे आज अस्तरगीत रखा है तो फिर असे सरकार की हर्द्रमता मानी जाएंगा यह तो सरकार के हरद्रमता हई है ये तो है दर्जमता है सरकार की और जिस तरह सी ये लोग अपना रवाया बना रहे हैं ये पारलिमेंटी डिमोक्रासी के लिए ठीक नहीं है आप वहां पे तीनों किसान मिल वापस लिए और उनके खिलाफ जितने हुआ आंदोलन कर रहे थे उनके खिलाफ जो भी केसस थे उस जो करके पोलिटिकल पार्टीज को ये तंग करने की जो कोशित सरकार करें ये रवाया एक पार्लिमेंट्री डिमोक्रासी के लिए ठीक नहीं है तो ये चीफ ऑफ डिफेस स्टाफ जनरल विपिन रावार्थ के निधन पर राजस्ता